मध्य प्रदेश के खरगोन शहर में मौजूद श्री संकटमोचन हनुमान जी के एक ऐसे प्राचीन मंदिर की महिमा आज हम आपको बता रहे हैं, जहां आटे का दिया जलाने से सारे संकट दूर हो जाते हैं। यह मंदिर शहर में कुंदा नदी के तट पर स्थित है और सैकड़ों लोगों की आस्था यहाँ जुड़ी हुई है। मंगलवार और शनिवार को शहर सहित आसपास के कई गांवों से बड़ी संख्या में भक्त भगवान के दर्शन के लिए यहाँ पहुँचते हैं, चोला चढ़ाते हैं। युवा अवस्था में विराजित होने से महिलाएं भी भगवान के दर्शन और पूजन के लिए यहाँ आती हैं, आटे का दिया जलाती है। मंदिर के पुजारी अंतिम गोस्वामी ने बताया कि hanuman ji का यह मंदिर अति प्राचीन है और लगभग 350 वर्ष पुराना है। शहर के सबसे पुराने मंदिरों में गिना जाता है। कुंदा नदी के तट पर होने से यहाँ कई बार नदी में बाढ़ आई, मंदिर के शिखर तक पानी पहुंच गया, लेकिन भगवान की ऐसी लीला रही कि मंदिर और मूर्ति को कोई भी क्षति नहीं पहुंची। गर्भगृह के बाहर दोनों ओर द्वारपालों की आकृति बनी है। मुख्य द्वार पर दीवार में ही चुना हुआ गुल्लक भी बना है, जो इसकी प्राचीनता को दर्शाता है। hanuman ji की प्रतिमा इतनी अलौकिक और तेजस्वी है कि देखते ही मन प्रसन्न हो उठता है। किसी के भी जीवन में संकट आता है तो वह hanuman ji के सम्मुख आकर बैठता है और hanuman ji उसके सारे संकट हर लेते हैं। यहाँ सिद्धि विनायक गणेश मंदिर, काल भैरव, महाकालेश्वर मंदिर और कुंदा नदी का पावन तट होने से इसे सिद्ध स्थान माना जाता है।
ये खरगोन नगर में कुंदा नदी के तट पर स्थित अति प्राचीन श्री संकटमोचन हनुमान जी का मंदिर है, जो कि 300-350 साल पुराना मंदिर है। और ये पूरा कुंदा नदी के तट पर घाट निर्मित था, उस पर स्थापित है मंदिर। ये
प्रतिमा की क्या विशेषता है यहाँ?
वैसे hanuman ji की प्रतिमा अद्भुत है और चमत्कारी प्रतिमा है। जो भी भक्त अपना जैसे संकट मोचन नाम है उससे ही जाहिर होता है कि कभी कोई संकट में फंसता है वो hanuman ji के सम्मुख आके बैठता है तो उसके संकट hanuman ji स्वतः ही हर लेते हैं। और चेहरा देख के hanuman ji का आदमी का मन प्रसन्न हो जाता है, उसका संकट और उसका दुख पूरा दूर हो जाते हैं।
इस जगह को सिद्ध माना जाता है।
सिद्ध जगह ये सिद्धि विनायक गणेश मंदिर के समय से और यहाँ अति प्राचीन मंदिरों की स्थापना है। जैसे यहाँ के प्रथम पूज्य देव श्री सिद्धि विनायक है, संकट मोचन hanuman ji है और सम्मुख में ही काल भैरव जी भी स्थापित है जो कि कोतवाल कहलाते हैं, और सामने महादेव जी का मंदिर है। तो ये सिद्ध स्थान है और कुंदा नदी का तट है, तो वैसे स्वतः ही सिद्ध स्थान है। यहाँ पे जो भी सिद्धि मनोकामना आदमी लेके आता है उसकी अवश्य पूर्ति होती है उसकी मनोकामना की।
क्या नाम है?
अंतिम गोस्वामी।
Local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।